नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study ज्ञान पे। तो आज हम यहाँ पर बात करने वाले कोटा विश्वविद्यालय यानी यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा के 2022 के रिजल्ट के ऊपर। आज हम यहाँ पर बात करेंगे यूजी फाइनल ईयर का जो रिजल्ट है वो यहाँ पर कब तक आएगा, चाहे वो BA final year students हो, चाहे BCom final year students या चाहे BSC final year students. हमारे पास यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स की कमेंट आ रही थी कि सर हमारा यहाँ पर रिजल्ट कब तक आ सकता है। तो इस वीडियो में हम इस पर बात करने वाले, तो आप पेशेंस बना के इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा, काफ़ी आपके लिए इन्फॉर्मेशन वाला ये वीडियो होने वाला है। और अगर आप इस चैनल स्टडी ज्ञान पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको हमेशा ही कोटा विश्वविद्यालय से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है। जैसा कि दोस्तों आप सबको ये तो पता ही है कि यहाँ पर जो यूजी फाइनल ईयर स्टूडेंट्स है, चाहे वो BA स्टूडेंट्स हो, चाहे BCom, चाहे BSC, उन सबके जो आपके पेपर है फाइनल ईयर स्टूडेंट्स के, उनके किसी के आपके फर्स्ट वीक में और किसी के आपके सेकेंड वीक में यहाँ पर सभी के यहाँ पर कंप्लीट हो गए थे पेपर, ठीक है। तो हम यहाँ पर बा, बात करते हैं कि आपका जो यहाँ पर रिजल्ट है वो आपका यहाँ पर कब तक यहाँ पर जारी किया जा सकता है। अगर हम बात करें कि सबसे पहले जो रिजल्ट यहाँ पर जारी किया जाएगा वो यहाँ पर BCom फाइनल स्टूडेंट्स का यहाँ पर जारी किया जाता है, हमेशा ही आप चाहे देखेंगे तो, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर BCom फाइनल स्टूडेंट्स का यहाँ पर जारी किया जाता है रिजल्ट, उसके बाद यहाँ पर BSC स्टूडेंट्स का यहाँ पर रिजल्ट यहाँ पर जारी किया जाता है। कभी-कभी ऐसा भी होता है यहाँ पर कि आपके BSC और BCom फाइनल स्टूडेंट्स दोनों का रिजल्ट है वो एक साथ यहाँ पर आ जाता है, ठीक है। लेकिन ज़्यादातर कंडीशन में ये देखा गया है कि पहले BCom का यहाँ पर रिजल्ट आएगा, उसके बाद यहाँ पर BSC फाइनल स्टूडेंट्स का यहाँ पर रिजल्ट आता है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर आपका जो BA वाले स्टूडेंट्स है उनका यहाँ पर लास्ट में रिजल्ट यहाँ पर जारी किया जाता है, क्योंकि जो BA वाले स्टूडेंट्स की जो संख्या रहती है वो यहाँ पर ज़्यादा रहती है, इस कारण जो BA का रिजल्ट है उसमें आने में थोड़ा सा यहाँ पर टाइम लगता है, ठीक है। तो हम यहाँ पर बात करते हैं सबसे पहले कि BCom और BSC का यहाँ पर रिजल्ट कब तक आ जाएगा। तो जहाँ तक मेरा मानना है कि आपके अगस्त के फर्स्ट या सेकेंड वीक तक, ठीक है। तो अगस्त के फर्स्ट या सेकेंड वीक तक आपकी जो रिजल्ट है वो आना शुरू हो जाएंगी। जहाँ तक कि फर्स्ट वीक में ही रिजल्ट आने शुरू हो जाएंगे। जहाँ तक BCom का रिजल्ट आपको जो अगस्त के फर्स्ट वीक में देखने को यहाँ पर मिल सकता है। अगर हम बात करें जुलाई में, तो जुलाई में आपका रिजल्ट संभव नहीं है। आपका रिजल्ट है वो आपका अगस्त के फर्स्ट वीक से यहाँ पर आपका स्टार्ट होने की ज़्यादातर संभावना है आपके, ठीक है। और हो सकता है कि आपकी जो अगस्त के फर्स्ट वीक या सेकेंड वीक की शुरुआत में ही आपके जो BSC स्टूडेंट्स है उनका यहाँ पर रिजल्ट आ जाए, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पर बात करते हैं कि यहाँ पर जो BA फाइनल स्टूडेंट्स है उनका यहाँ पर रिजल्ट कब तक आ सकता है। तो जैसे ही यहाँ पर BCom और BSC का यहाँ पर रिजल्ट आ जाएगा फाइनल ईयर स्टूडेंट्स का, तो अगर उनका यहाँ पर रिजल्ट फर्स्ट या सेकंड वीक में यहाँ पर आपके आ जाता है तो उसके एक या दो हफ्ते बाद यहाँ पर समय लगता है आपके, ठीक है। तो एक दो हफ्ते बाद यहाँ पर BA का रिजल्ट यहाँ पर आ जाएगा। तो आपके लगभग यहाँ पर थर्ड या फोर्थ वीक, ठीक है। तो अगस्त के थर्ड या फोर्थ वीक यानी थर्ड या फोर्थ आपके सप्ताह में आपका जो BA फाइनल स्टूडेंट का रिजल्ट है उसके आने की पूरी पूरी यहाँ पर संभावना होती है, ठीक है। कि कोई रिजल्ट से लेकर इन्फॉर्मेशन आती है या रिजल्ट आपका जारी किया जाता है तो सबसे पहले आपको हमारे चैनल पे यहाँ पर सूचित कर दिया जाएगा। तो इसके लिए आप इस चैनल स्टडी ज्ञान को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। जैसे ही हम यहाँ पर आपके लिए वीडियो बनाते हैं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास यहाँ पर पहुँच जाएगी, ठीक है। तो अगर तब भी आपके कोई डाउट रह गया हो, कोई क्वेश्चन रह गया हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।